अब आप दोस्तों बाइओं बेरों नमस्कार स्वागते इसमें किस्मा चैट के वीडियो में राजस्तान से दस बड़ी कबरों समना रहे हैं आज जान लेते हैं राजस्तान की इन दस खबरों के बारे में फटा पुछे तो सुरू करते हैं आज का वीडियो और सब जपेले आज आज से कंप्यूटर इस्पेक्टर बढ़ती हो सकती है ले रेल यातिरू के लिए कुस्कबरी इंदस ट्रेनों में बढ़ाई अधरी कोच डिसेंबर से बारा से सत्रा साल की एज ग्रूप का वेक्षिनेशन होगा चले दोस्तों इन खबरों के बारे में आप विस्तार में भी आज से बदल जाएंगे राजिस सरकार ने इस बार काफी देर से स्कुलों का समय बदला हैं सोमार को दिपावली के बाद फिर से स्कुल खुलेंगे एक बारी स्कुल का समय सुबह 10 बज़े से साम 4 बज़े तक का होगा वहीं दो पारे वाले स्कुल सुबह 7 साध-7 वजे से साम साधे पांच बदेत तक संचालित होंगे चलिए अगली अपडेट जान लेते हैं अधिक वेट का असर स्तिरिफ जंता पर ही नहीं के अंदर सरकार की ओर से एक साइज ड्यूटी कटाने की बाद गेर कॉंग्रेश आशित पच्छिस राजियों ने भी पेट्रोल डीजल पर वेट घटा कर जंता को अतरिक रात दी हैं अब रविवार कॉंग्रेश आशित पंजाब ने भी पेट्रोल पर वेट दर दस रूपए और डीजल पर पांच रूपए परति लीटर कटाने की कोश्णा की है इससे वहाँ पेट्रोल की केमत 95 रूपए और डीजल की 84 रूपए परति लीटर हो गई हैं यह उत्र भारत में सबसे कम हैं वहीं राजस्तान सरकार ने वेट कटाने से इंकार कर दिया हैं ऐसे में यहाँ आप भी पेट्रोल राजियों से 20% महंगा पेट्रोल डीजल हैं यही वज़े हैं कि दो साल से यहां डीजल की बिगरी 9.1 लाग लेटर गट गई हैं इसलिए हरियाना पंजाब की सिमा से 60-1200 से अधिक पेट्रोल पंप बंद होने की कगार पर हैं चलिए अगले बडेट जान लेते हैं कोरोना पर गहलोत की चिंता राजस्तान भले ही कोरोना के सबसे कम आ रहे हैं लेकिन मुख्यमंद्रिया सो गहलोत ने परदेश में आगामी दिनों में कोरोना के केस बढ़ने की आसंगा जता हैं उन्होंने कोविड प्रोटोकॉल का पालना करने के लिए अपील किया हैं साथ ही उन लोगों का आना जाना सुर्व हो गया हैं विशेश्यू का अनुमान है कि त्योहरों के दोरान हुए आगमन से कोरोना वाइरिस के मामले बढ़ सकते हैं इससे बचने के लिए अभी से सभी को कोईट प्रोटोकॉल का सक्ति से पालना करनी होगी साथ ही टेस्टिंग भी ज्य नहीं लगाने को आगा किया है कि विक्सिनेशन की दोनों डूस लगवाई और कोईट प्रोटोकॉल का सक्ति से पालना तरहिए चलिए अगली बडेट जान लेते हैं बाजरा किसान 9 नुम्बर को गहरेंगे मुख्यमंत्री निवास परदेश में बाजरा की बंपर प्यदा हुई हैं लेकिन डिपावली पर भी राजी सरकार ने ए मच्क करेदें की कोसना नहीं कि हैं जिसे गेलो सरकार से खपा किसान महा पंचायद ने किसानों के साथ लूट मचा दिये मन मरजी और पने द्यमों पर किसानों की पसल खरीदी जारी हैं मजबूरी से दूखी मन से किसान प्रोडेक्शन कोड से भी सस्ता बाजरा बेच रहे हैं उन्हें आगे का भुषिय भी अंदकार में नजर आ रहा हैं रामपालजार्ट न पर कोशित किया हैं लेकिन राजस्तान के में बाजरे की सरकारी खरीदी नहीं होने से किसानों को अपना बाजरा तेरह सो से चुगदा सो रूपिय परति क्विंटल के और पोने दमों पर बिजूलियों को बेचना पढ़ रहा हैं इससे किसानों को एक क्विंटल पर ही आर् से सुगों पूराने मेला मेदान की जगें मोटिसर रोड स्तित नए मेदान पर भरेगा मेली की परिशास निक्स तरपरतीर हैं चल रहें हैं ने परतुमेला मेदान पूसे आसु सालाएं वे ऐस्ताई दुकाने सजने लगी हैं हर साल की तरह इस साल सांस्कर्टिक काहरी करम वे परतियोगता ही नहीं होगी साथ ही कोरोना गाइडलाइन की पालना की सर्थ भी रहेगी चलिए अगली अपडेट जान लेते हैं अब कर लिएजे राजस्तान समाचाव को सब्सक्राइब तो चलिए अगली अपडेट जान लेते हैं रेली यात्रियों के लिए एक उसकबरी इन 10 ट्रेनों में बढ़े जाएंगी अतरिक्त कोच, भारती रेल्वे की ओर से त्योहारों पर यात्रियों को सुईदा देने की कोईद जारी हैं, त्योहार पर गर गई यात्रियों को अब लोडने का सिलसला फिर से सुरू हुआ हैं, छट पूजा के लिए कई यात्रि, बिहार और पुरा चल में अपने घर जा रहे हैं, इसको ध्यान में रखते हुए पशिम मध्यम रेल्वे ने एक बार फिर से 10 ट्रेनों में अतरिक्त कोच की बढ़ती हैं, दिवाली अभी गई हैं और छट का त्योहार आने वाला हैं, द दिसेमबर से 12 वर्षे 17 वर्ष तक के एज घ्रूप के बच्चों का वेक्शिनेशन, राज़तान में दिसेमबर से fragile 12 से 17 साल के एज ग्रूप का वेक्शिनेशन भी सुरु हो सकता हैं, स्वास्त विपाग ने राज्य में इस एज ग्रूप के 1.10 क्रोड किश्व किश्यों क को चिनित किया हैं विपाग के टेस्ट लेवल की टीम को पिछले दिनों केंदर सरकार के स्वास्तिवाइब की टीम ने ट्रेनिंग भी दी थी अब जल्द ही केंदर सरकार की नई गाड़लेंज जारी होते ही टेस्ट में नर्सिंग स्टाप एनसे समेथ वेक्षिनेशन करने व लिए अभी करेर राजस्तान समाचार को सब्सक्राइब जैहिन जै भारत